दोस्तो स्वागत करती हूँ आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल लवगुरू MK में दोस्तो आज मैं बात करने जा रही हूँ खोई प्यार के बारे में क्या आप अपना खोई प्यार वापिस माना चाते हैं? क्या आपका प्यार आपको छोड़ कर चला गया है? आपके लिए है क्योंकि आज मैं अपनी इस वीडियो में आपको बताऊंगी खोई प्यार वापिस पानी के बारे में कुछ उपाई इसलिए आपको हमारे साथ इस वीडियो में लास्त तक रहना है दोस्तों प्यार वो एहसास होता है जो जिन्दगी को खुबसूरत बिनाता है लेकिन कहीं बार अंजाने में कुछ ऐसी सिचुएशन आ जाती है जिसके कारण दो प्यार करने वाले अलग हो जाते हैं सेपरेट हो जाते हैं दोस्तों ऐसे में व्यक्ति खुद को अकेला महसूस करने लगता है और अपने प्रेमी या प्रेमी का कियादों में खोया रहता है कहां भी जाता है कि किसी चीच की कदर उसके जाने के बाद ही पता चलती है चाहे फिर वो प्यार हो ऐसे में लोग अपने घोई प्यार को पाने के लिए कुछ भी गरने के लिए त्यार होते हैं अगर आपने भी अपना प्यार को खोया है तो यहाँ वीडियो आपके लिए है बस आप इस वीजियो में बताये गए टोटको को जुरूर अपनाएं और हमारी सेजियो को like share जुरूर करना दोस्तों सबसे पहला टोटका है कि आपको एक पका हुआ केला लेना है उसे छोटे छोटे टुकडो में काट लेना है उसके बाद उन टुकडो को पिछका कर उसका लेब बना लेना है फिर उसमें घोचन पाउडर मिलाना है उसके बाद उसको अपने सर पर लगाना है इसके अंदर इतनी अट्रेक्शन शम्मता होती है इतनी अट्रेक्शन शम्मता बढ़ जाती है फिर आप अपने रूटे प्यार के पास भी जाएंगे वो कुछी दिनों में आपकी तरफ अट्रेक्ट होते चला जाएगा आपकी जिन्दगी में वापिस आ जाएगा दोस्तों हमारा दूसरा टोटका है नारियल आपको नारियल के बीच धतूरे के बीच कपूर को लेना है उन्हें बारीक पीस लेना है फिर आप इसमें शहाद मिलाकर इसके गाड़ा पेश्ट त्यार करना है इस पेश्ट को आपको अपनी माथे पर तीलक लगाना है इस तीलक के प्रभाव से आप जिस किसी के पास भी जाएंगे वह व्यक्ति खुद भुखुद आपकी तरफ अट्रेक्ट होता चला जाएगा और आपका प्यार आपको जोट कर गया था वह खुद आपके पास आएगा आपको पर्पोज करेगा और आपके साथ रहेगा दोस्तों हमारा तीसरा टोटका है जैसे पति पत्नी में प्यार खतम हो जाता है लड़ाई जगडों की वज़ा से पत्नी घर चली जाती है और काफी समय तक वापिस नहीं आती ऐसे में पत्ती को शुकरवार की दिन शायद की छोटी सी शिशी लेनी है उसमें अपने पत्नी और अपने पत्ती की फोटो डालनी है फिर शिशी के विस्तर की नीचे दबा देनी है और इस मंतर का जाप करना है ओम नमो कमक्या देवाई मम वश्य कुरू कुरू स्वादोस्ते इस मंतर के जाप के बाद आप सोच जाएं कुछी दिनों में आपकी पत्नी घर वापिस आजाएगी इस उपाय को करने से आप अपने पत्नी को भी ला सकते हैं और अपने रूटे हुए प्याल को भी मिना सकते हैं अमेद करती हूँ आपको ये वीडियो में बताएगा टोट के पाय पसंद आए हूँ तो आप इस वीडियो को जुरूर लाइक शेयर करना और हमारे यूट्यूब चैनल लवगुरु एमके को सब्सक्राइब करना हमारे साथ लास्त तक रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यावाद